आर्यन खान को गिरफ्तार करने वाले वी वी सिंह नौकरी से बर्खास्त, जानिए एन सी बी अफसर पर क्या थे आरोप। नारकोटिक्स कंट्रोल ब्यूरो ने दो हज़ार इक्कीस में कॉर्डेलिया क्रूज पर छापा मारने और अभिनेता शाहरुख खान के बेटे आर्यन खान को गिरफ्तार करने वाली टीम का हिस्सा रहे अपने अधीक्षक विश्व विजय सिंह वी वी सिंह को एक अन्य मामले में कदाचार भ्रष्टाचार के चलते बर्खास्त कर दिया है। मामले में उन्हें अब पहले निलंबित किया गया था। इस संबंध में एक अधिकारी ने मंगलवार को बताया कि सिंह को सेवा से बर्खास्त करने का आदेश पिछले महीने जारी किया गया। सिंह उस टीम का हिस्सा थे जिसने अक्टूबर दो हज़ार इक्कीस में कॉर्डेलिया क्रूज पर छापा मारा था और आर्यन खान तथा अन्य को वहां मादक पदार्थ होने के आरोप में गिरफ्तार किया था। अधिकारी ने कहा, विश्व विजय सिंह को एक अन्य मामले में एन सी बी की सेवा से हटा दिया गया, जिसमें उन्हें पिछले साल निलंबित कर दिया गया था और उनके खिलाफ जांच चल रही थी। उन्होंने कहा कि एन सी बी को जांच के दौरान कदाचार के कुछ मुद्दे मिले, जिसके बाद सिंह को सेवा से हटाने का फैसला किया गया। सबूतों की कमी के चलते आर्यन की रिहाई हुई थी। अक्टूबर दो हज़ार इक्कीस में एन सी बी के तत्कालीन मुंबई क्षेत्रीय निदेशक समीर वानखेड़े के नेतृत्व में एक टीम ने मुंबई इंटरनेशनल क्रूज टर्मिनल पर कॉर्डेलिया क्रूज पर छापा मारने के बाद आर्यन खान और, और अन्य को गिरफ्तार किया था। शुरू में मामले में मादक पदार्थ रखने, खपत और तस्करी के आरोप लगाए थे। अधिकारियों के अनुसार जेल में बाईस दिन बिताने वाले आर्यन खान को मई दो हज़ार बाईस में एन सी बी ने पर्याप्त साक्ष्य की कमी, सबूतों की कमी के कारण क्लीन चिट दे दी थी।